स्वामी जी ने, अगर मुझे सही याद है तो 2 नवंबर 1893 को अपने परम मित्र, जो उनके बहुत बड़े मददगार भी थे, अलसिंघा जी, उनका पूरा नाम था अलसिंघा पेरुमल जी, उनको उन्होंने एक पत्र लिखा और उस पत्र में ये कहा, Hindus must not give up their religion. और ये पत्र लिखने के बहुत सारे कारण थे। एक कारण उसमें से शिकायत भी थी कि हिंदू अपनी हिंदू स्पिरिट से दूर जा रहा है, वो अध्यात्म का अभ्यास नहीं करता, और इस चीज को भी उन्होंने उसमें उद्धृत किया। उन्होंने कहा कि हिंदू रिलीजन दुनिया का सबसे अच्छा रिलीजन है, सबसे बड़ा रिलीजन है, और हिंदुइज्म में ही सबसे पहले ये कहा गया कि मानव इस विश्व की सबसे महत्वपूर्ण कृति है। ये वही स्वामी विवेकानंद जी हैं जो ये तो कहते हैं हमारे गुरुदेव कि पूरा विश्व एक बंधुत्व है, एक पूरा विश्व एक ग्लोबल विलेज है, पूरे विश्व को जुड़ना चाहिए, और उनके सिद्धांत पे आगे जाकर लीग ऑफ नेशंस की स्थापना होती है। लेकिन उसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि जो हमारी जड़ें हैं वो मजबूत होनी चाहिए, जिसके लिए उन्होंने कहा है if a Hindu is not spiritual, ध्यान से सुनिए, सब लोगों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है, if a Hindu is not spiritual I do not call him a Hindu. तो ये हम सब जानते हैं, ये हम सब समझ सकते हैं, हम सब अपने बारे में सोच सकते हैं कि हम नाम के हिंदू हैं या काम के हिंदू हैं। और इस वक्त ये फैसला होना है कि हम नाम के हिंदू हैं कि हम काम के हिंदू हैं, क्योंकि अगर हम इस वक्त सनातन संस्कृति के काम ना आए, मैं पूरी सनातन संस्कृति को समेट रहा हूं इसमें, अगर हम इस वक्त उसके काम ना आए तो ये नाम मिटते देर नहीं लगे। बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि धर्म परिवर्तन क्यों किया जाता है। मैं आज इसका उत्तर देता हूं आपको, और उसमें कुछ बहुत विशेष बातें भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा।
चूंकि समय कम है इसलिए एक बहुत ब्रीफ हिस्ट्री मैं आपको धर्म परिवर्तन की दूंगा। बहुत ब्रीफ में मैं आपको धर्म परिवर्तन के बारे में बताऊंगा। धर्म परिवर्तन की शुरुआत यूं तो 325 बीसीई के आसपास से होने लगी थी, जब हम खानी लोग आने यहां लगे, यवन यहां आने लगे। पूरी दुनिया से हमारा बहुत क्लोज इंटरेक्शन था, लेकिन ये पूरा इंटरेक्शन कैसा था, जहां हम गिविंग पोजीशन में थे और वो रिसीविंग पोजीशन में थे। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे स्थिति ऐसे होती चली गई जहां हम आज पहुंच गए हैं। और इस स्थिति की शुरुआत जो करी थी वो मोहम्मद कासिम ने, मोहम्मद बिन कासिम सबने सुना होगा, फर्स्ट मुस्लिम इन्वेडर। उसने सबसे ज्यादा और सबसे पहले धर्म परिवर्तन किया। मुस्लिम्स उससे पहले भी भारत के अंदर थे, लेकिन वो ट्रेडिंग करते थे, वो अच्छे ट्रेडर्स थे और उन्होंने भारत के लोगों के साथ अच्छे संबंध बना के रखे और भारतीयों ने तो पूरी दुनिया के साथ अच्छे संबंध बना कर रखे। इसमें हमें कहीं कोई शक नहीं है, इसमें हमें कहीं कोई संदेह नहीं, कोई डाउट नहीं। दुनिया की सबसे अच्छी जनता, सबसे बड़े हृदय के, विशाल हृदय के, विशाल मस्तिष्क के लोग अगर कहीं है तो वह इस भारतीय सनातन संस्कृति में है। 712 से सिंध पर कासिम ने अटैक कर करके धीरे धीरे जब यहां पर देवल में जीता, और उसको जीतने का कारण क्या मिला था पता है? भारत के समाज के अंदर का जो भेद था, विभाजन था, उसकी वजह से वो यहां आया था। अन्यथा तो अनेक बार पहले भी पीट पीट कर भगाया जा चुका था वो। ये दूसरा लेसन है जो आपको कहीं नोट कर लेना चाहिए। हमारे बीच का भेद मोहम्मद बिन कासिम को यहां लाया और वो यहां से बहुत सारी औरतों को अपने साथ ले गया और यहां पर अपने कुछ लोग छोड़ गया और लगभग ढाई हजार लोगों को उसने कन्वर्ट किया। यह पहला कन्वर्जन था, लेकिन हमारे राजाओं का इस ओर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं गया। अकबर, जिसको हम पढ़ते हैं, ना जाने किसने ये बता दिया, ना जाने कैसे इतिहासकारों ने अकबर को ग्रेट कह दिया, किस मामले में ग्रेट कह दिया, ये आज तक पता नहीं चला, क्योंकि अकबर से पहले बहुत कुछ हमारे पास था जो अकबर, बाबर, हुमायूं इनकी वजह से खोया है हमने।
किले बनवा देने से कोई महान नहीं हो जाता है। जिन प्रथाओं की बात लोग कहते हैं अकबर ने शुरू करी, वो वो प्रथाएं पहले से थी, उनके नाम संस्कृत में थे, उनके नाम अलग थे, लेकिन वो प्रथाएं पहले से थी। अकबर ये वही व्यक्ति है जिसने शुरू में इस्लाम और बाद में दीन इलाही धर्म चलाकर लोगों को बरगलाकर और उस धर्म का हिस्सा बनाना शुरू किया। यह भी मान्यवर एक Conversion था। और उसके बाद बहुत सारे लोगों का प्रिय औरंगजेब, मैं एक मेरे मित्र हैं, क्या कहूं, टीवी डिबेट्स पे हम लोग साथ रहते हैं, उसको नबी कह रहे थे। औरंगजेब नबी हो सकता है जिसने लोगों को मारा, काटा, लूटा, धन का लालची लोलुप व्यक्ति, क्या वो नबी हो सकता है? अकबर जो शराबी कबाबी है, अकबर का हरम देखिए, वो क्या कभी नबी हो सकता है? ऐसा औरंगजेब कभी नबी हो सकता है? शाहजहां के बारे में, उसकी चरित्रहीनता के बारे में कौन नहीं जानता, लेकिन शाहजहां ने किस तरीके से लोगों को कन्वर्ट किया, उसके उदाहरण आप सुनेंगे तो कांप जाएंगे, आज वक्त नहीं है। छत्रपति शिवाजी जी की मैं यहां बात करना चाहूंगा। अगर छत्रपति शिवाजी नहीं रहते या छत्रपति संभाजी नहीं रहते तो ये Conversion किस दूरी तक गया होता, आपको इसका अंदाजा भी नहीं है। इन्होंने Conversion रोकने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी थी। हम उनके इस चीज को इतिहास से ऐसे निकाल देते हैं कि मानो कि उस पन्ने को छूने से हमको कोई स्किन का रोग हो जाएगा, जबकि पूरी दुनिया अपने इतिहास के बारे में खुल के चर्चा करती है। हम इस इतिहास के बारे में चर्चा क्यों नहीं करना चाहते? शिवाजी के उस पन्ने को क्यों नहीं खोलते? संभाजी के उस पन्ने को क्यों नहीं खोलते जहां उन्होंने एक बहुत बड़े स्तर पर ना केवल महाराष्ट्र में बल्कि कोंकण क्षेत्र में भी Conversion को रोका था। इसके बाद एक व्यक्ति आता है जो यहां का आइकॉन कहा जाता है, उसका नाम है टीपू सुल्तान। मैं ये सारी बातें इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आप समझें गलतियां कहां हो रही हैं। पार्टी कोई हो, पॉलिटिक्स कैसी भी हो, विचारधारा कोई रखिए, लेकिन देश सर्वप्रथम रखिए। टीपू सुल्तान जिसने एक ये हुक्म, ये आदेश निकाला कि लोगों को जाइए गांव-गांव मिलिए, कन्वर्ट कीजिए और जो कन्वर्ट ना हो उसे मार दीजिए।
और खास तौर से विमेन, औरतों को कन्वर्ट करने की कोशिश कीजिए। अगर आप 2021 देख रहे हैं तो टीपू सुल्तान की उस बात को याद कीजिए, स्ट्रेटेजी में कोई चेंज नहीं है। और इनको उसने इन्फिडल्स यानी काफिर कहा, ये सब काफिर हैं, उनको कन्वर्ट कीजिए। अंग्रेज भी यही कहते हैं, Indians are white man's burden. ये ये दोनों बातें मेरी याद रखिएगा क्योंकि मैं इन सबको कनेक्ट करूंगा आगे जाकर। तो ये इन काफिरों को जो दारुल दारुल हरब के लोग हैं, इनको दारुल इस्लाम में कन्वर्ट करने के लिए, काफिरों को इस्लामिक इस्लाम में कन्वर्ट किया जिससे वो सुधर सकें, इसलिए जाइए गांव-गांव जाइए और जो नहीं मिलता उसे मार, जो कन्वर्ट नहीं होता उसे मार दीजिए। और ये टीपू सुल्तान जो इस वक्त आइकन बना दिया जाता है, पचास हजार हिंदुओं का इसने कन्वर्जन किया है। और ये सब चीजें रेफरेंस से मैं आपको बता रहा हूं। सुल्तान हो, गाजी हो, ये ये पद जो है ये ऐसे नहीं मिलते हैं आपको। आ, हिंदुस्तान हिंदुस्तान के हिंदुओं के खिलाफ एनार्की करनी पड़ेगी तब जाकर आपको ये पद मिलेंगे, ऐसे नहीं मिलेंगे। निजाम ऑफ हैदराबाद, जिनके बड़े खसीदे पढ़े जाते हैं, इनके दो रजाकार ये अपने छोड़ गए हैं इस वक्त, जो पूरी राजनीति में हिलाए पड़े हैं मुस्लिम ध्रुवीकरण के नाम से। पूरी राजनीति इन्होंने विशिएट करने की कोशिश की है। और उनका एक छोटा रजाकार तो ये तक कहता है कि पंद्रह मिनट की ढील दे दे अगर हमको पुलिस तो हम बता देंगे। ऐसे ही कुछ बात तौफीक भी फरमा गए अभी कुछ दिन पहले, आठ तारीख को, सात तारीख को बरेली, तौफीक रजा। तो ये सारी चीजें हो रही थी। उसके बाद क्या हुआ, पुर्तगीज आए। बड़ा प्रेम है ना आपको पुर्तगीज से, बड़े शांत लोग थे। ये वही लोग कहते हैं जिन्होंने इतिहास नहीं पढ़ा। पुर्तगीज क्या करते थे, अगर कोई कन्वर्ट नहीं होता था तो उसको लिटाया जाता था और उसके मुंह पे हथौड़ा मार दिया जाता था, दांत तोड़ दिया जाता था। रेफरेंस है इन सब बातों का।
और हम क्या कहते हैं? Who discovered India? Vasco da Gama. और हमारे बच्चे यही पढ़ते हैं। और इसके लिए सेंट जेवियर की एक स्पेसिफिक मोडस ऑपरेंडाई थी जिससे वो लोगों को कन्वर्ट करते थे। और इसके बारे में विराग विराग पंचपोर जी ने एक जगह लिखा है, रेफरेंस दिया है, मैं उन्हीं उन्हीं को कोट कर रहा हूं कि इस तरीके से वो लोगों को कन्वर्ट करते थे। और एक वीकली संस्कृति जागृत करके वहां पर एक वीकली जर्नल है, वीकली मैगजीन है, उसमें ये आपको मिलेगा कि दांत तोड़ देते थे हथौड़े की मार से। और यहां शिवाजी महाराज आते हैं। तीन हजार हिंदुओं ने रिफ्यूज कर दिया कि हम कन्वर्ट नहीं होंगे। देखिए, तौफीक रजा साहब से मैं ये कहना चाहता था जब वो ये कह रहे थे, अभी मैंने उसको ट्वीट भी किया था, आप लोग वीडियो देख लिए, कि युद्ध वीरता तो हमारे खून में है। नहीं साहब, उनके खून में नहीं, उनके खून में है जो कन्वर्ट नहीं हुआ, जिन्होंने तलवारों का सामना किया, जिन्होंने गर्दनें कटवा दी, वीरता उनके खून में है। जो कन्वर्ट हो गए उनके खून में वीरता कहां से हो सकती है? छत्रपति शिवाजी ने, और उनको दो महीने का उनको दो महीने का समय दिया गया। छत्रपति शिवाजी को जब ये पता चला तो उन्होंने दो दिन पहले अटैक किया और उन सारे लोगों को वो वहां से बचा कर लाए। ये ज्यादा नहीं सुनने में आता होगा छत्रपति जी के बारे में। संभाजी महाराज जी ने भी ऐसे किया, which is termed as in article, मैं उसका नाम बोल रहा हूं, उसमें कहा गया पोर्टुगीज कैथोलिक प्रीस्ट्स पर ब्लो था ये। और प्रोफेसर एस एस पुरानिक जी के रेफरेंस से मैं ये बात कह रहा हूं, उन्होंने इसके बारे में लिखा है। उसके बाद चार्ल्स ग्रांट करके एक व्यक्ति आता है जो पूरी स्ट्रेटेजी डिफाइन करता है। चार्ल्स ग्रांट के बाद एक मैकॉले आता है जो यहाँ के लोगों का बड़ा प्रिय है, पेरेंट्स का बड़ा प्रिय है मैकॉले, क्योंकि मैकॉले की वजह से उनके बच्चे स्कूल्स में पढ़ते हैं, मैकॉले की वजह से उनके बच्चे अंग्रेजी में पढ़ते हैं, मैकॉले की वजह से उनके बच्चे अंग्रेजी बोलते हैं, मैकॉले की वजह से उनके बच्चे छुरी कांटे से खाते हैं।
इतनी कमजोर मानसिकता। जो बच्चे, मैंने ऐसे बहुत सारे लोग देखे हैं इस देश के अंदर जो कभी स्कूल नहीं गए लेकिन फर्राटे से अंग्रेजी बोलते हैं, अंग्रेजी में गाने गाते हैं। ये नाविक हैं, ये मल्लाह हैं, ये ऊंट वाले हैं, ये घोड़े वाले हैं, ये डांसर्स हैं जो बड़े-बड़े रिजॉर्ट्स में डांस प्रस्तुत करते हैं जब गेस्ट्स भारत में आते हैं। फर्राटे से अंग्रेजी बोलते हैं, उनकी ग्रामर की मिस्टेक्स आसानी से नहीं निकाल सकते। हो सकता है बहुत लिटरेरी इंग्लिश ना बोलते हो, लेकिन अच्छी अंग्रेजी बोलते हैं। कम से कम स्लैंग्स का इस्तेमाल तो नहीं करते। मैकॉले ने एक जो थियरी बनाई डाउनवर्ड्स फिल्ट्रेशन की, कुछ बड़े लोग, सो कॉल्ड बड़े लोगों को उन्होंने अपने जाल में फंसा, उनके पैसों से स्कूल बने, उन लोगों को मोटा फायदा हुआ और उन्होंने इस देश की संस्कृति को मिटाने के लिए एक बड़ा भारी कुचक्र रख दिया, रच दिया। और आज हम उसी मैकॉले के कुचक्र में फंसकर खुद को खुशनसीब समझते हैं। ये स्कूल्स बनाए गए थे। जब इन स्कूल्स को बनाने के लिए एक चार्ल्स ग्रांट जब वो इन स्कूल्स को बनाने के लिए जब एक प्रस्ताव तैयार कर रहे थे तो उन्होंने जिस मेन बात को कहा था वो यही कहा था कि these schools will be the centres of conversion. और ये हो रहा है कि नहीं हो रहा। एक छोटी सी बात बता रहा हूं मैं आपको, और उससे आपको समझ में आएगा गंभीरता क्या होती है और किस तरीके से हम लोगों को ब्लैकमेल किया जाता है। यूएसए, भारत जब आजाद हुआ तो भारत के पास आर्थिक संसाधन नहीं थे, गेहूं का क्राइसिस हो गया था। यूएसए ने कहा ठीक है, गेहूं का हम आपको गेहूं देंगे। ये भी एक आर्टिकल के ही उससे मैं कह रहा हूं कि हम आपको गेहूं देंगे, लेकिन एक कंडीशन है। नेहरू जी ने पूछा क्या कंडीशन है? कि क्रिश्चियन मिशनरीज को भारत के अंदर क्रिश्चियनिटी स्प्रेड करने की स्वतंत्रता दे दीजिए। क्या समझते हैं आप कि ये आज हमने जो विषय रखा है ये ऐसे ही रख दिया? हमको उस गेहूं की वो कीमत चुकानी पड़ी। जब भी लोगों ने कहा था नेहरू जी से कि आप स्टैंड लीजिए, नेहरू जी ने उस कम, और एक कमेटी भी फॉर्म की गई थी, लेकिन नेहरू जी ने उस कमेटी की बातें नहीं मानी, उसको बाईपास किया। मिस्टर वसंत गादरे जी का एक रिसर्च है, मैं ये उसके हवाले से कह रहा हूं।
और इस कमेटी में जस्टिस भवानी शंकर नियोगी जी इसके चेयरपर्सन हुआ करते थे। जिस कमेटी ने मध्य प्रदेश के अंदर जो मिशनरीज की एक्टिविटीज हैं उसको उसकी जांच पड़ताल की और उसके बारे में रिपोर्ट दी गवर्नमेंट को, लेकिन वो रिपोर्ट दाएं बाएं कर दी गई। दारुल इस्लाम का मतलब समझते हैं? दारुल इस्लाम का मतलब होता है world of Islamic countries, world of Muslims. और दारुल हरब का मतलब पता है? World of kafirs, those who are non Muslims, non Islamic countries. Bharat दारुल दारुल हरब है और इसीलिए कुछ मुस्लिम लीडर्स, मैं सारे मुसलमानों को इसमें नहीं काउंट करता क्योंकि उन्हें भी ये सारी बातें नहीं पता, वो दारुल हरब दैट इज इंडिया को दारुल इस्लाम में कन्वर्ट करना चाहते हैं। आपको क्या लगता है ये इतनी छोटी बातें हैं? तो ये दोनों ही एजेंसीज, इधर क्रिश्चियंस ने क्रिश्चियनिटी फैलाई और उधर जो मुस्लिम्स आए उन्होंने भयंकर कन्वर्जन किया और शुरुआत का सारा कन्वर्जन तलवार की नोक पर था, बाद में खाने पर था, फिर शिक्षा पर था, हेल्थ पर था, इन सारे इश्यूज में जिसका एक का वर्णन अभी ऑनरेबल जस्टिस साहब ने किया भी। तो इस तरीके से ये कन्वर्जन फैलाया गया। अब दूसरी बात, धर्म परिवर्तन क्या वास्तव में मनुष्य के कल्याण के लिए होता है? मनुष्य के कल्याण के लिए परिवर्तन की आवश्यकता कहां है धर्म के? मनुष्य का कल्याण, यदि मुझे कोई किसी भी धर्म का व्यक्ति दिख जाए जो ठंड में ठिठुर रहा है और मेरे पास एक कंबल है तो मैं उसे कंबल दूंगा, यह मेरी मानवता है। क्या मैं उससे यह कहूं कि तुम कंबल के बदले अपना धर्म परिवर्तन कर लो? तो ये तो पार्श्विक प्रवृत्ति हो गई, ये सौदेबाजी है। ये करुणा कहां है, ये प्रेम कहां है, विश्व बंधुत्व कहां है? तो भारत एकमात्र ऐसा देश है पूरी दुनिया के अंदर जिसने पहले भी विश्व बंधुत्व का परचम लहराया था और आज भी वो विश्व बंधुत्व की बातें करता है। हाँ, धोखा बहुत खाया और बहुत धोखा उठाया, बहुत कुछ गंवा बैठा भारत। कन्वर्जन करुणा के लिए नहीं।
आपको पता है कन्वर्जन क्यों होता है? मैं आपको इसका अंतर्राष्ट्रीय प्लान है 2050, 2050। अभी मुस्लिम पॉपुलेशन है 1.8 बिलियन और क्रिश्चियंस थोड़ा सा ज्यादा है इससे। और जो rate of growth of Islamic population है ये क्रिश्चियनिटी से ज्यादा है, और 2050 वह वर्ष होगा जब अगर इसी तरीके से ये चलते रहे मुस्लिम्स तो ये दुनिया के सबसे ज्यादा जनसंख्या वाले लोग हो जाएंगे। जी, यह है इसका असली कारण। तो आप ये मत समझिए कि आपके कल्याण के लिए आपकी बिटिया को ले जा रहा है, ये मत समझिए कि वो आपके कल्याण के लिए कह रहा है कि आप हमारे धर्म में आ जाइए। वो इसलिए कह रहा है कि उसको बाहर से ये संदेश आ रहा है कि एक इंटरनेशनल पावर बनने के लिए इस्लामिक कंट्रीज को जरूरी है 2050 में 1.8 बिलियन से बहुत आगे जाकर, यानी नंबर 1 पर आकर उसको टिकना होगा। और ये बहुत बड़ी स्टैटिस्टिक्स हैं और इस पर बहुत रिसर्च की है PEW रिसर्च सेंटर ने भी। मैंने जो अपने से रिसर्च की सो की, लेकिन एक चीज और मैं आपको कहना चाहूंगा, और इस चीज से आप जोड़िएगा जो भारत में हो रहा है, और वो ये है, पूरी दुनिया में जितने मुसलमान हैं उसके केवल 15% अरब हैं कुल। ये अपने आप को ओरिजिनल मुस्लिम्स कहते हैं ना अरब। भारतीय मुसलमानों को ये समझना चाहिए, इनकी बाहर कोई इज्जत नहीं है इस मुस्लिम, समझते ही नहीं। बाहर तो छोड़ दीजिए, पाकिस्तान में मुजाहिर कह के नहीं मारा गया, भगाया गया। कितने लोग जो यहां से बाहर चले गए थे लौट के आए, पाकिस्तान से लौट के आए। 50 से पहले पहले बहुत सारे परिवार भारत लौट आए क्योंकि उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं हुआ, इसलिए वहां पे MQM, मुहाजिर कौमी मूवमेंट बना। बांग्लादेश में क्या है, कमोबेश यही स्थिति है। उत्तर भारत का मुसलमान जरा चला तो जाए, उसकी कोई इज्जत नहीं। भारत के मुसलमानों को समझना चाहिए कि वो यहां ही प्यार से रहे। अब सुनिए, 15% तो ये ओरिजिनल है सो कॉल्ड, तो ये बाकी कहां से आए? 60% लोग कन्वर्टेड हैं केवल और केवल साउथ एशिया से, जिसमें भारत भी एक है। 60%। इवन इंडोनेशिया जो लार्जेस्ट मुस्लिम पॉपुलेशन वाला कंट्री है वो भी कन्वर्टेड है। उसके बाद आता है पाकिस्तान, वह भी कन्वर्टेड है। उसके बाद आता है हिंदुस्तान का मुसलमान, वह भी कन्वर्टेड है।
इतनी बड़ी संख्या इन्होंने कैसे कर ली, छप्पन देश कैसे आगे बढ़ गए, ये भी अपने आप में रहस्य आज आपके सामने खुल गया। ये सब कन्वर्जन की वजह से है। मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं। इंडोनेशिया में 225 मिलियन मुस्लिम्स हैं, पाकिस्तान में 181 मिलियन मुस्लिम्स हैं, और इन इंडियन इन पाकिस्तानी मुस्लिम्स ये भी तो सारे ही कन्वर्टेड हैं, लेकिन इनमें जो हिंदू परिवार पाकिस्तान में थे सब कन्वर्ट हो चुके हैं। बांग्लादेश में 20 परसेंट हिंदूज में से कुल 8 परसेंट रह गए, बाकी कहां गए? मार दिए गए, जला दिए गए या कन्वर्ट हो गए। हिंदुस्तान में जितने मुस्लिम्स हैं आप सब जानते हैं। इजिप्ट में कुल तिरासी मिलियन मुस्लिम्स हैं, कुल 83 मिलियंस। ईरान में कुल 79 परसेंट मुस्लिम्स हैं, 79 मिलियन मुस्लिम्स हैं। अब सोचिए इंडोनेशिया में 2 टू 5 मिलियंस, इंडिया में 172 मिलियंस और ईरान में 79 मिलियंस। मोरक्को में कितने पता है? 35 मिलियंस कुल। सूडान में पता है कितने? 38 मिलियंस, और बाकी भी लड़ मरे आपस में तो और कम हो गए होंगे अब तो। ये ऑथेंटिक डाटा है। तो ये पूरा एक इंटरनेशनल वॉर है जो इस तरीके से लड़ी जा रही है, और वॉर में संख्या बहुत महत्वपूर्ण होती है। जो बाहर की लड़ाई होती है, बॉर्डर की लड़ाई होती है, वहां टेक्नोलॉजी चाहिए। जो अंदर की लड़ाई होती है वहां संख्या बल चाहिए। अंदर से आप देश को तोड़ते हैं। इसलिए इस चीज को छोटा मत समझिए। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा आप लोगों से नफरत कीजिए, बिल्कुल नहीं कह रहा, लेकिन लोगों को समझाने की यह जरूरत है कि देश में ये जो कन्वर्जन है ये इसलिए नहीं है कि मुस्लिम या क्रिश्चियंस हमारा कल्याण चाहते हैं। 2050 की बैटल को जीतने के लिए संघर्ष है और वो बैटल ग्राउंड भारत को बना रखा है, क्योंकि यहां उन्हें, और केवल भारत ही नहीं है, ये श्रीलंका भी है, ये भूटान भी है, ये नेपाल भी है, और इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया भी है, न्यूजीलैंड भी है। जहां जहां बम धमाके हो रहे हैं, क्या आपको नहीं लगता कि वहां पर कुछ और चीजें चल रही होंगी? न्यूजीलैंड जैसे देश में टेररिज्म का कोई मतलब ही नहीं, वहां तो कोई बॉर्डर डिस्प्यूट भी नहीं है कश्मीर की तरह से। और इनमें से एक बहुत बड़ा कन्वर्जन जो हो रहा है, जिसको कुछ स्कॉलर्स क्रिप्टो बुद्धिज्म कह रहे हैं, वो भी देखना जरूरी है, क्योंकि वो भी अपनी भगवान बुद्ध की फिलॉसफी से बहुत दूर जा चुके हैं, बाबा साहब अंबेडकर की फिलॉसफी से बहुत दूर जा चुके हैं। डाउट होता है कि कहीं ये चीन से सपोर्टेड तो नहीं।
आप उनसे बात कर लीजिए नेशनलिज्म की, राष्ट्र राष्ट्रवाद की, देशभक्त की, जितने सॉफ्ट टर्म्स हैं उन सब में उनसे बात करके देख लीजिए, वो आपके साथ खड़े नहीं मिलेंगे। क्योंकि उनको यह बताया जा रहा है कि ब्राह्मण कौन है, काटने वाला है, ऐसे ऐसे करके स्कूल्स में सिखाया जा रहा है। बताइए, बच्चों को विशिएट कर रहे हैं। हिंदू नहीं करेगा कभी ऐसा, बुद्ध बौद्ध नहीं करेंगे कभी ऐसा, कर ही नहीं सकते बौद्ध, अहिंसक लोग, वो कैसे ऐसा करेंगे? तो ये कौन लोग हैं? और जैसे अभी दिनेश जी ने भी कहा और जस्टिस साहब ने भी कहा, क्रिप्टो क्रिश्चियंस, बहुत सारे लोग ऑलरेडी कन्वर्टेड हैं, उनका बैप्टिज्म हो चुका है। अगर हम चर्च के रजिस्टर खंगालेंगे तो उसमें उनका नाम होगा, फादर्स उनके घर आते हैं, पास्टर्स उनके घर जाते हैं, लेकिन वो बहुत सारे बेनिफिट्स लेने के लिए बाहर के समाज में हिंदू बने रहते हैं, बाकी उनका बैप्टिज्म हो चुका है। अब देखिए, एक और चीज बता रहा हूं, क्रिश्चियंस डेस्परेट क्यों हैं? अचानक आपने देखा होगा ना, ये माननीय मोदी जी की वजह से नहीं। देखिए, सच्ची बात तो ये है कि माननीय मोदी जी के आने के बाद से एक डिटरेंस तो क्रिएट हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और लगाम लगी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन लगाम कई जगह लगती है, फिर कई जगह हटानी भी पड़ती है। अभी हुआ है ना कोलकाता में, हमारे लोग हैं ना उन लोगों का साथ देने के लिए, हमें दुश्मनों की जरूरत ही नहीं। लेकिन ये लड़ाई 2050 की है जिसे क्रिश्चियंस जीतना चाहते हैं, और क्रिश्चियनिटी में 36% का फॉल हुआ है पिछले 10 सालों में। ये इसलिए उनकी बेसब्री है। कैथोलिक और चर्च में और प्रोटेस्टेंट चर्च में एक बड़ी भारी ये दिक्कत है यूएस के अंदर कि वहां चर्च के मेंबर्स तो बहुत हैं, फॉलोअर्स खत्म हो गए, जाते ही नहीं चर्च। क्यों नहीं जाते ये भी वो एक्सप्लेन करते हैं, इसलिए नहीं जाते क्योंकि वो कहते हैं ये क्या बेसूद बातें हैं, क्या बेकार की बातें हैं। और ऐसे में यदि हम उनको जाके बताएं कि वो हमारे फेमिनिज्म को, इंडियन या सनातनी फेमिनिज्म को क्रिटिसाइज करते हैं, ये जरा देख लें कि जहां पर पसली, छठी पसली से जेनेसिस में लिखा है, छठी पसली से स्त्री का जन्म होता है, वहां के फेमिनिज्म को देखें ना वो, और देख रहे हैं, ऐसा नहीं है, इसलिए वो बहुत दूर चले गए हैं अपनी क्रिश्चियनिटी से।
अपोलोजिस्टिक जो लोग हैं, अगर आप उनको, उनकी फेथ को पढ़े, मुझे एक पुस्तक पढ़ने का मौका मिला, उसकी बातों से वो कभी भी सहमत नहीं हो। कोई पढ़ा लिखा व्यक्ति या सहनशील सहिष्णु व्यक्ति उससे कभी कन्विंस नहीं होगा। अगर आप मास्टर ऑफ डिविनिटी का कोर्स उठाकर देखें तो उसमें आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी। लेकिन एक चीज और ध्यान दीजिए कि मुस्लिम्स की भी और क्रिश्चियंस की भी जो पॉलिटिक्स या टेक्निक्स यूरोप के लिए है या अमेरिका के लिए है, वो भारत के लिए नहीं है। यहां उनकी स्ट्रेटेजी अलग हो जाती है। और अमेरिका में भी जितने मुस्लिम्स हैं उसमें 25% के रेट से वो मुस्लिम्स कन्वर्ट हो रहे हैं, मतलब बाकी लोग कन्वर्ट हो रहे हैं मुस्लिम्स में। तो उनका 25% एक्चुअल मुस्लिम नहीं है, वो 25% बेसिकली कन्वर्टेड मुस्लिम है यूएस में भी, और यूएस गवर्नमेंट इसको लेकर चिंतित है। तो दरअसल ये 2050 की बैटल है। जिसके पास जितना बड़ा नंबर होगा उसके पास उतना ज्यादा मार्केट टू इन्फ्लुएंस होगा। आप समझिए, मार्केट टू इन्फ्लुएंस होगा। जितना मार्केट को इन्फ्लुएंस कोई देश कर लेता है उतना ही पॉलिटिशियंस को इन्फ्लुएंस करता है, पॉलिसीज को इन्फ्लुएंस करता है। भारत में ऐसा हुआ है, पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस किया गया है। जो बहुत सारे देशों की सीक्रेट सर्विसेज काम करती हैं या स्लीपर सेल्स काम करते हैं, वो ऐसे ही नहीं काम करते, वो खेलने के लिए नहीं आते हैं भारत में। बहुत सारे काम यहाँ पर कर जाते हैं जो आगे जाके कांड के रूप में सामने आते हैं, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और हिंदू समाज अपनी पूजा ही पाठ से हट गया है तो बाकी चीजों तो क्या समझेगा। इसीलिए क्रिश्चियंस भी और मुस्लिम्स भी ये साउथ एशिया की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं, क्योंकि यहां कन्वर्जन की पॉसिबिलिटीज मैक्सिमम है और यहीं से वो अपने लिए जनता ढूंढ रहे हैं, कुछ भी करके वो यहां से जनता को ढूंढ रहे हैं। और बहुत सारे लोग जो पंजाब में सक्रिय हैं ना क्रिश्चियन करवाने के लिए, उनसे इवन चर्च भी खुश नहीं, लेकिन बस काम हो रहा है इसलिए ठीक है। अगली बात मैं कहना चाहता हूं, डेंजर्स क्या होते हैं धर्म परिवर्तन की। सबसे पहला डेंजर है ह्यूज मनी लॉन्ड्रिंग। इसीलिए इस सरकार ने बहुत सारी एनजीओ पर काबू किया जिससे मनी लॉन्ड्रिंग रोकी जा सके। ह्यूज मनी लॉन्ड्रिंग होती है, करोड़ ऑफ रुपीस की मनी लॉन्ड्रिंग हर साल होती है। ये सबसे बड़ा खतरा है। इससे देश की अपनी करेंसी में भी फॉल हो सकता है, इन्फ्लेशन बढ़ सकता है। दूसरी बात, ये लोग क्या करते हैं, आपसे लगातार मिलना शुरू करते हैं, और इस बात को भी बहुत ध्यान से सुनिएगा।
एक दो मीटिंग्स नहीं, साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल, जब तक आप कन्वर्ट नहीं हो जाते तब तक वो आपके घर आते रहेंगे, मिलते रहेंगे, अच्छी अच्छी बात करते रहेंगे, लव, पीस, गॉड, इस सब की बात करते रहेंगे, अल्लाह की बात करेंगे, और साथ ही साथ वो हिंदुज्म को क्रिटिसाइज भी करते रहेंगे, जिसके पॉइंट्स मैं अभी बताता हूं। यूएसए में वो सीधे बाइबल पर बात करते हैं, यूएसए में वह सीधे इस्लाम की बात करते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा गए वो बात करते हैं। लेकिन भारत में ये दोनों लोग चमत्कार की बात करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है हिंदू समाज चमत्कार को पूजने वाला समाज है। ये अपने भगवान को भी छोड़ देता है जिस वक्त भगवान चमत्कार करने में सफल नहीं रहते। ये अपने कर्म को देखता ही नहीं है कि मैंने कितनी गलतियां की हैं और मैं सजा का भागी हूं, ये मानने को तैयार नहीं होता। इसीलिए वो चमत्कार हो जाए, इस तीर्थ में चमत्कार, उस तीर्थ में, और जब चमत्कार कहीं नहीं होता तो कहता है सारे भगवान बेकार। ये नहीं देखता कि उसने क्या किया है, उसने कर्म कैसे किए हैं, ये नहीं देखता ये समाज। एक और चीज है, वो यहां पर हिंदुज्म की लगातार बुराई कर रहे हैं, हिंदुज्म के ही फंडे अपना के, जिसकी पिक्चर्स भी आपने देखी। और खानकाह जो थी, जो कश्मीर से शुरुआत होती, बुल्ले शाह ने शुरुआत की थी। खानकाह में क्या हुआ था, खानकाह में बैठकर, और दुर्गा मंदिर के अंदर, काली माता के मंदिर में वो खानकाह लगती थी। खानकाह में क्या होता था कि वह वहां बैठकर दीन की बातें करते थे और हमको सिखा सिखाते थे, सांस ऐसे लो, सांस ऐसे छोड़ो। बताओ, अरब वालों को सांस लेना छोड़ना भी आ गया था, लेकिन हमारे लोगों को वो बताते थे ये करने से ये चमत्कार होगा, ये करने से ये चमत्कार होगा, और उसका जबरदस्त प्रभाव पड़ा। बहुत सारे लोग कन्वर्ट हो गए। काली मंदिर बिना गिराए, बिना तोड़े, बिना लड़े खानकाह यानी दरगाह में परिवर्तित हो गया। मंदिर आज भी है, लेकिन दरगाह दिखेगी वहां आपको, मंदिर कहीं नहीं दिखेगा। और ऐसे एक काली मंदिर नहीं है, सैकड़ों और भी मंदिर है इस पूरे देश के अंदर। वो चमत्कार की बातें, चमत्कार। अब वो व्यक्ति ने कलमा पढ़ा पांच बार चमत्कार के वजह से। अभी भड़ूच में भी यही हुआ, अभी दो चार महीने पुरानी बात बता रहा हूं, भड़ूच में भी यही हुआ। और वहां पर एजेंट भड़ूच का है और उसका जो बॉस है वो सऊदी में बैठा है या दुबई में बैठा है। इन सब चीजों की टीवी पर चर्चा बहुत कम होती है। डरते हैं क्या? ये फैक्ट्स नहीं जुटाते, क्योंकि यहां मुर्गे नहीं लड़ाए जा सकेंगे।
यानी आप ये हमारे सामने इस पार्टी से हैं, ये इस पार्टी से हैं, ये इस पार्टी से हैं, अब ये देश की बात करेंगे, ये वहां संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ आंकड़ों आंकड़ों से बात करना होगा आपको, यहाँ आपको ठोस बात करनी होगी, यहाँ आपको बोल्डली अपनी बात करनी होगी। और खैर अभी समय बहुत बदला है और बड़ा सकारात्मक परिवर्तन आया है कि हिंदू समाज अब बोल्डली बोलने लगा है, लेकिन कुल दस प्रतिशत, बाकी लोग ड्राइंग रूम में बोल्डली बोलते, सड़क पर और सोशल मीडिया में भी बोलने की जरूरत है। तो ये चमत्कार ले डूबा और वो कलमा पढ़ के मुस्लिम हो गए, हाँ, उनका बैप्टिज्म हुआ, वो क्रिश्चियन हो गए, चमत्कार फिर भी नहीं हुआ। इसीलिए आजकल आपको समाज में एक्स मुस्लिम, एक्स क्रिश्चियन बहुत मिलेंगे, ये उनका बाकायदा एक नाम के साथ जुड़ गया है। और क्या कहते हैं वो हिंदूज को डिमीन करने के लिए? हिंदूज में तमीज नहीं है, तहजीब नहीं है, मैनर्स नहीं है, अनसाइंटिफिक हैं, बायस्ड है। हिंदुइज्म के हिंदुइज्म में पितृसत्तात्मक समाज है। ओहो, जैसे इस्लाम में तो मातृसत्तात्मक समाज है, जो आंखें दिखाई रहे हैं बस बेचारी ऊपर से नीचे तक उन्हें बोरे में बंद सा कर दिया है, वो अकेली जा नहीं सकती, जबकि एक सक्षम महिला है वो, तो जो जहाज भी उड़ा सकती है, लेकिन उसको सड़क पर चलने के लिए एक मर्द की जरूरत है। साइकिल चलाने के लिए वो पीछे ही बैठ सकती है, करियर पे आगे तो मर्द होना जरूरी है, चाहे वो भाई क्यों ना हो, छोटा सा भाई क्यों ना हो, जिसकी वो रक्षा करती, वो भाई उसकी रक्षा कर रहा है। मैं किसी धर्म को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, लेकिन प्लीज हमारे धर्म को क्रिटिसाइज मत कीजिए, और आप लोगों से निवेदन कर रहा हूं मत होने दीजिए, क्योंकि यही कन्वर्जन के इंस्ट्रूमेंट्स है, इसलिए इनको समझाने के लिए मजबूर मुझे होना पड़ रहा है। पैट्रियार्की, ओल्ड टेस्टामेंट पढ़ लीजिए, समझ में आ जाएगा पैट्रियार्कल सोसाइटी क्या होती है। नौ सौ साल का ब्लूडी हिस्ट्री है क्रिश्चियनिटी की। कास्टिस्ट हैं, हालांकि बहत्तर फिरके तो इस्लाम में भी हैं, एक सौ तिरपन डिनोमिनेशंस क्रिश्चियनिटी में भी हैं। कास्टिस्ट हम हैं, क्योंकि रेशियलिज्म तो ह्यूमैनिटेरियनिज्म बन गया है। हमारे यहाँ कास्टिज्म है, हम इनह्यूमन हैं। आप ब्लैक को दबा के मार देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं एक बात मैं कहूंगा, इस जातिवाद की वजह से हिंदू धर्म का बहुत नुकसान हुआ है। और मैं आप सबसे निवेदन करता हूं इस पवित्र दिवस की संधि पूर्व संध्या पर कि जातिवाद छोड़ दीजिए। जाति में कुछ नहीं रखा है। मनुष्य का गुण और मनुष्य का व्यवहार उसे महान बनाता है, मनुष्य का कर्म उसे महान बनाता है। तो जब गुण, कर्म और व्यवहार तीनों खराब हैं तो ऐसा व्यक्ति तो आउटकास्ट है, और वो किसी भी कास्ट का हो जन्म से, लेकिन गुण, कर्म और व्यवहार ये उसके महान है तो वो महान व्यक्तित्व है। प्लीज जाति को तोड़ दीजिए, नहीं तो हिंदू समाज को ये लोग तोड़ देंगे। कुछ नहीं रखा जाति के घमंड में, कुछ भी नहीं रखा। एकदम जैसे वो था ना प्रिंसली स्टेट्स के महाराजाओं का तख्त भी छिन गया, भीख मांगने को मोहताज हो गए, लेकिन फटे बनियान के ऊपर जैकेट वही डाली हुई है, हम राजा हैं। साठ रफू करके अपने मुकुट में पहन लेते, हम वही राजा हैं। तो अब रस्सी ही जल गई है, लेकिन मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूं, कास्टिज्म से थोड़ा सा दूर हटिए। फिर कहते हुए हिंदू अनडेवलप्ड है। उसके बाद वो कहते हैं मूर्ति पूजक है। <laughs> ये भी एक बड़ा विचित्र है। आप कोई निशान पूजे तो वो ठीक है, हम उस निशान को एक मूर्त रूप दे दें वह गलत हो गया। ये क्या बात हुई? आप किसी बिल्डिंग को पूजें तो ठीक है, है उसे चूमे तो ठीक है, आप बक्से को चूमे पूजे तो ठीक है, आप परियों में चीजों को देखें तो ठीक है, आप अपने क्रॉस लगा दिया वह ठीक है, मां मरियम है उनकी पूजा उपासना की तो ठीक है। हम हर तरीके से गलत है। सारे धर्मों में ऐसे ही होता है। और जिस एक ईश्वरवाद की, मोनोथिज्म की बात क्रिश्चियनिटी करती है, यानी गॉड की बात, या जो इस्लाम करते हैं अल्लाह की बात, हम भी तो करते हैं ईश्वर की बात, ब्रह्म नाम से करते हैं। उपनिषदों में उन्हीं को ब्रह्म कहा है, ब्रह्मा नहीं ब्रह्म कहा। हमारे यहाँ दोनों वाद हैं, द्वैत भी है द्वैत भी है। आदि गुरु शंकराचार्य द्वैतवादी हैं, ये भूल जाते हैं। स्वामी विवेकानंद जी जिनकी हम बात कर रहे हैं, वह एक द्वैतवादी व्यक्ति स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी के शिष्य हैं और वह द्वैत वेदांत में पारंगत है। अब आप देखिए, ये ये होती है मानसिक विशालता। इसीलिए हमारे पास बहुत सारे ग्रंथ हैं।
क्योंकि किसी ने हमें हुक्म नहीं दिया, हमने स्टडी की, रिसर्च की, एक नई फिलॉसफी ढूंढी। वो कॉन्ट्राडिक्टरी भी हो सकती थी, लेकिन फिर भी इसी धर्म के अंदर की वो फिलॉसफी है। उस फिलॉसफी को खत्म करने के लिए तलवार का सहारा नहीं लिया गया। और कहते हैं हिंदू अनपीसफुल है। इस पे तो केवल मैं और आप हंस ही सकते हैं, बाकी कितने पीसफुल हैं हमें पता है। कोई दुनिया को 3 बार तबाह करने के वेपन्स बना रहा है, कोई 4 बार तबाह करने के वेपन्स बना रहा है, किसी ने असंख्य आक्रमण किए और दूसरे देशों को क्या बच्चों को भी मार काट से उसने परहेज नहीं किया। लेकिन हम लोगों को कुछ सीखना होगा। पहली बात, हम ज्ञान हासिल करें। धर्म के बारे में कितने हिंदुओं को पता है? 5, आज सोचना, बच्चे के सामने जाकर बैठ जाना अपने और कहना कि मैं तुम्हें आओ आज 5 शास्त्रों के नाम लिखाती हूं या 5 शास्त्रों के नाम लिखाता हूं। जी नहीं पता। किस संस्कृति की बात करते हो? संस्कृति लाएंगे कहां से आप? दूसरी बात, कानून, कानून को समझिए। जो अभी जस्टिस श्रीवास्तव जी ने बताए उसको समझने की कोशिश कीजिए और ये लोगों को भी बताइए, कन्वर्जन आज की डेट में इतना इजीली पॉसिबल नहीं है, कम से कम 10 स्टेट्स में तो इजीली पॉसिबल नहीं है। और ये भी मैं आपको बताऊं, 1930 से एंटी कन्वर्जन लॉज बनने शुरू हो गए थे प्रिंसली स्टेट्स में। बीकानेर स्टेट थी, बाड़मेर स्टेट थी, ऐसी ऐसी स्टेट्स में ये लॉज बनने शुरू हो गए थे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नहीं बना था, फिर स्टेट्स में बनने शुरू हुए। अभी लेटेस्ट यूपी में आया 20 में, और करीबन 10, शायद मणिपुर में भी अब जल्दी आएगा, 10 स्टेट्स हो जाएंगे जिसमें एंटी कन्वर्जन लॉ है। और जहां से अभी हमारे माननीय पूर्व मंत्री जी, माननीय संसद महोदय आते हैं, सबसे पहला 67 में एंटी कन्वर्जन लॉ वहीं बना था। मिलना जुलना लोगों से शुरू कीजिए और धर्म की बात कीजिए। हिंदू ने धर्म तोड़ने की कसम खा रखी है। मंदिर में जाएगा, भगवान से मतलब ज्यादा नहीं है, बस ये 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 पूरी कर देना भाई, उसके बाद प्रसाद के लिए कपड़े फाड़ेगा और बाहर आकर इस वाले वहां उस कोने में देख रहे हैं ना, जो आधे सूत की दीवार है, उस दीवार में मैल जमा हुआ था। बेकार है मंदिर प्रशासन। इन सब बातों से निकली आप अपने धर्म ग्रंथ को पढ़िए या मंदिर में जो भजन बज रहा है जरा उस पर व्याख्या कीजिए। हम दुनिया भर की बुराइयां करते करते हम आंभी का रोल कब प्ले करने लगते हैं हमें पता ही नहीं होता। हम कब आ, बैटल ऑफ प्लासी हारने चल देते हैं, हमें पता ही नहीं होता। हम कब बैटल ऑफ बक्सर हारने चल देते हैं, हमें पता ही नहीं होता है। प्लीज जयचंद अनजाने में भी मत बनिए। इस वक्त सबको साथ लेकर चलने की जरूरत है। जातिवाद भूल कर और अपने आश्रम, मंदिर, धर्मशास्त्र, इन सब के लिए खड़े होने का वक्त है। इसमें नुक्स आप निकालेंगे, सौ दूसरा वैसे ही निकाल देगा और आप बाकी निन्यानवे झूठ होने पर भी एक्सेप्ट कर लेंगे। इसलिए मनोवैज्ञानिक रूप से मजबूत बनिए, कमजोर नहीं। अपने में कोई खोट नहीं है, समझे? पूरी दुनिया में खोट होगा। तो मिला मिला जुला कीजिए और उसमें हिंदुत्व की बातें कीजिए, हिंदुज्म की बातें कीजिए, सनातन एकता की बात कीजिए। ये सारी बातें अगर हम करते रहे, और जो स्वामी जी ने कहा था, if a Hindu is not a spiritual, I do not call him a Hindu, और उसके आगे भी कहा था, जिसकी तरफ जस्टिस साहब ने और हमारे मुख्य अतिथि जी ने दोनों ने इंडिकेट किया था, in other countries a man may be political first and then he may have a little religion, but here in India the first and the foremost duty of our lives is to be spiritual first. थोड़ा स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़िए और अपनी चीजों को क्रिटिसाइज करना बंद कीजिए। They are the best, और वही लोग जिनको आप क्रिटिसाइज करते हैं आपके साथ खड़े होते हैं। और जिस दिन ये लोग भी खड़े नहीं हुए, आपने इन्हें हतोत्साहित कर दिया, तो आप समझ लीजिए बचेंगे आप भी नहीं। तो हम सब एकजुट हों, हम सब एक साथ रहें, इस कामना के साथ मैं यहाँ पर जितने भी हमारे अतिथि वृंद उपस्थित हैं उन सबको हृदय से प्रणाम करता हूँ। आश्रम के प्रकल्पों में आप हमेशा हिस्सेदारी निभाते हैं, आगे भी आश्रम के प्रकल्पों से जुड़िएगा। यहाँ बहुत धर्म का, अध्यात्म का, शास्त्र का कार्य होता है। यहाँ पर बहुत साधना भी हम लोग करते हैं और यहाँ ऋषिकुल के माध्यम से बहुत सेवा भी की जाती है। इन सब से आप जुड़िएगा। सभी लोगों का, मेरे परिवार का, आश्रम परिवार जो है वही मेरा परिवार है, और यहाँ जितने महान महान हस्तियां और विद्वान बैठे हैं, इन सभी लोगों का मैं हृदय से आभार व्यक्त करते हुए एक बार उद्घोष आपके साथ करना चाहूंगा। भारत माता की जय, सनातन संस्कृति की जय।
जय।